भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबले जब भी होते हैं तो हमेशा कांटे की टक्कर होती है, पर यह कांटे की टक्कर पर एक बार जल्द ही देखने को मिलने वाली है। दरअसल एशिया कप के दौरान दोनों ही टीमें एक दूसरे से फिर एक बार टकराती हुई नजर आएंगी तो वही साउथ अफ्रीका के दिग्गज खिलाड़ी एबी De Villiers ने भी इस मुकाबले पर भविष्यवाणी करते हुए अपनी बात कही है और उन्होंने इस टीम को जीत का प्रबल दावेदार बताया। उसे सुनकर आप भी हैरान ले जाएंगे। दरअसल सितंबर के महीने में एशिया कप का आयोजन होना है। दोनों ही टीमें वैसे तो मौजूदा समय में खतरनाक प्रदर्शन कर अलग ही मुकाम हासिल करी हुई है, लेकिन आपको बता दें फिलहाल भारतीय टीम का पलड़ा थोड़ा सा भारी रहा है, क्योंकि साल 2022 के टी बीस वर्ल्ड कप में जब अंतिम बार पाकिस्तान भारत से टकराई थी तो virat kohli की शानदार बल्लेबाजी के चलते टीम इंडिया ने पाकिस्तान को मात दे दी थी, जिसकी वजह से भारतीय टीम का पलड़ा थोड़ा सा ज्यादा भारी है। लेकिन आपको बता दें पाकिस्तान की टीम की तरफ से भी लगातार बयानबाजी और इस बात का दावा किया जा रहा है कि इस बार एशिया कप में भारतीय टीम को करारी शिकस्त दी जाएगी। लेकिन आपको बता दें एबी De Villiers का इस बीच बड़ा बयान सामने आया है। De Villiers ने कहा, अपने आप में दोनों ही टीमें दुनिया की सर्वश्रेष्ठ टीम में हैं, दोनों के बीच मुकाबले हमेशा से ही कांटे के रहे हैं और पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने भी पिछले कुछ समय से जिस तरह से क्रिकेट में तब्दीली करी है वह अपने आप में काबिले तारीफ है। जहां पाकिस्तान की टीम भारत से टक्कर लेना तो दूर लड़ाई करने में भी सफल नहीं हो पाती थी, उसने पिछले कुछ समय में शानदार खेल दिखाया है। लेकिन मुझे लगता है जब भी भारत और पाकिस्तान की बात होती है तो विराट जिस तरह का प्रदर्शन करते हैं उसको देखते हुए यह कहना गलत नहीं कि पाकिस्तान की टीम के ऊपर वह फिर एक बार कहर बनकर टूटेंगे, क्योंकि यह एशिया कप 50 ओवर फॉर्मेट का होगा और विराट रूप कर बल्लेबाजी करने में बेहद माहिर है। मुझे लगता है भारतीय टीम फिर एक बार बाजी मारेगी और पाकिस्तान के हाथों शर्मनाक हार लग सकती है। इस तरह से एबी De Villiers ने अपना बयान जारी करते हुए भारत को इस मुकाबले का विजेता बताया। वैसे आप सभी को क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी, कमेंट सेक्शन में बताइएगा।